फाइनली गाइस यहाँ पे देख सकते हो मैंने होली इवेंट को कंप्लीट कर लिया है। एंड गाइस अभी मैं आपको बताऊंगा दो ऐसे ट्रिक जिसका यूज़ करके आप लोग भी होली इवेंट को सिर्फ एक दिन के अंदर कंप्लीट कर सकते हो। आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जिनको ये वाला जो इवेंट है काफ़ी हार्ड लग रहा, उनसे ये इवेंट कंप्लीट नहीं हो पा रहा। बट गाइस यहाँ पे देख सकते हो मैंने इस इवेंट को ईजिली कंप्लीट कर लिया है। एंड गाइस यहाँ पे जो बंडल है हमें वो भी मिल चुका है। मैं आपको बंडल दिखा देता हूँ, फ्री वाला बंडल आप लोग देख सकते हो, काफ़ी ओपी बंडल है। तो भाई इस इवेंट को जरूर से कंप्लीट करना, ठीक है। बस यहाँ पे आपको दो ट्रिक को यूज़ करना है जिसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। बट उससे पहले गाइस आप बताओ कमेंट बॉक्स में कि अभी जब आप इस वीडियो को देख रहे हो तो आपका इस इवेंट का जो पॉइंट है वो कितना है, ठीक है। इसके अलावा गाइस बोल दो, देखो यहाँ पे जो फ्री का बंडल है ये तो काफ़ी ओपी है, लेकिन इसके अलावा गाइस हम लोगों को जो है होली का एक इमोट भी दिखने वाला है, ये वाली इमोट जो कि आप लोग देख सकते हो बैकग्राउंड पे। एंड इसके अलावा गाइस एक और बंडल आने वाला है होली का, जो कि आप लोग देख सकते हो ये वाला बंडल काफ़ी ओपी बंडल है। मेरे को ये बंडल मिल चुका है एंड भाई मैं इसी को पहन के खेल रहा हूँ, काफ़ी तगड़ा बंडल है। इसके अलावा गाइस यहाँ पे जो है एक एम ए टू we के स्किन भी आने वाला है, ठीक है। तो गाइस अगर आपको ये जानना है कि ये सब हमें गेम के अंदर कब और किस तरीके से मिलेगा तो इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखी है, आप लोग इस वीडियो के बाद जाके उसको देख सकते हो, ठीक है। अब चलो गाइस यहाँ पे हम लोग जानते हैं अपने इवेंट के बारे में।
चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ।
ओके सो गाइस यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ इस इवेंट के बारे में थोड़ा सा। तो गाइस यहाँ पे देखो क्या करना है, सबसे पहले तो आपको जो है बैलून टोकन को कलेक्ट करना है। अब इसके लिए हमारे पास दो ऑप्शन है, लेकिन मैं आपको बोलूँगा कि यहाँ पे जो डेली मिशन मिलता है आप लोग अगर सिर्फ इसको ही कंप्लीट कर लोगे, यहाँ पे काफ़ी सारे मिशन मिलते हैं डेली के, तो अगर आप सारे मिशन को कंप्लीट कर लेते हो तो एक दिन में आपको काफ़ी सारे टोकन मिल जाते हैं, जो कि आपकी आईडी पे भी काफ़ी सारे टोकन होंगे, ठीक है। लेकिन फिर भी यहाँ पे आपका पॉइंट नहीं बढ़ पा रहा, क्योंकि भाई ये जो टोकन है ना इसका आप सही तरीके से यूज़ नहीं कर रहे हो, जो कि मैं आपको बताऊंगा। अब देखो यहाँ पे क्या है कि हम लोगों को चार स्टेज देखने को मिला। ये चारों स्टेज को अनलॉक करने के लिए सिंपल सा आपको जो है गेम खेलना है, आपका चारों अनलॉक हो भी चुका होगा। अब गाइस यहाँ पे देखो जो स्टेज वन है एंड जो स्टेज फोर है, आपको यही दोनों को खेलना है। क्यों वो आगे आपको पता चल जाएगा। फिलहाल गाइस यहाँ पे देखो मैं आपको बताता हूँ, जैसे हम लोग स्टेज वन पे चलते हैं। अब गाइस यहाँ पे क्या है कि हमें क्या करना है, हमें मिलता है एक मोड में, मतलब एक बार में हमें दस ऑप्शन मिलता है एंड दस स्लॉट में से हम लोग जो है यहाँ पे देख सकते हो ये सब जो एनिमी है इसको हमें फोड़ना है, ठीक है। अगर आप एक को फोड़ोगे तो आपको एक पॉइंट मिलेगा, दो को फोड़ोगे दो पॉइंट मिलेगा, जितना आप फोड़ोगे उतना पॉइंट मिलेगा, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, कुछ इस तरीके से सिंपल सा आपको करना है एंड आपको फोड़ देना है। अब यहाँ पे क्या करते हैं कि हम लोग सबको फोड़ने के चक्कर में हमारा जो है काफ़ी सारा बैलून जो है वो ऐसे ही फालतू में वेस्ट हो जाता है। लेकिन गैस यहाँ पे देखो क्या करना है, जो आपको इजी लग रहा है, जैसे अभी मैंने एक फोड़ा, अब ये जो केली वाला है ये भी मेरे को ईजी लग रहा है, मैं इसको ईजिली फोड़ सकता हूँ। जैसे यहाँ पे देखो मैंने दो को फोड़ चुका है, ठीक है। अब यहाँ पे मुझे लग रहा है कि बाकी जो है उसको फोड़ना मुझे थोड़ा सा हार्ड लग रहा है, तो अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे फालतू में बैलून को वेस्ट नहीं करूँगा, सिंपल सा देखो यहाँ पे क्लिक करो एंड यहाँ से बैक आ जाओ, ठीक है। अब यहाँ से जैसे ही बैक आएगा तो जो आपने दो को फोड़ा था वो दो का पॉइंट आपको मिल जाएगा एंड बाकी का जो बैलून है वो आपका बच चुका है। अब इससे होगा क्या कि जो आपका जो बैलून है ना वो फालतू में ऐसे ही वेस्ट नहीं होगा, आपका टोकन जो है वो फालतू में वेस्ट नहीं होगा, जिससे कि आप लोग कम टोकन में ही इस इवेंट को ईजिली कंप्लीट कर पाओगे, ठीक है। तो पहला ट्रिक ये है कि आप जितना फोड़ सके सिर्फ उतना ही फोड़ो एंड उसके बाद फिर बैक कर लो, मतलब कि कोई भी बैलून को जो है फालतू जाने नहीं दो। जैसे यहाँ पे देखो मैं फिर से कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ, ठीक है। स्टेज फोर पे हम लोग आ चुके हैं। अब यहाँ पे सिंपल सा क्या करेंगे, जो मेरे को ईजी लग रहा है, जैसे यहाँ पे मेरे को ईजी लग रहा है, ठीक है। अभी जो दूसरा ट्रिक है मैं आपको वही बताऊंगा। एंड यहाँ पे देखो मैंने इसको फोड़ दिया। अब यहाँ पे मुझे एक और ईजी लग रहा है कि मैं इसको भी फोड़ सकता हूँ, तो यहाँ पे मैंने इसको भी फोड़ दिया, ठीक है। तो जो आपको इजी लग रहा है, मतलब जिसको आप इजीली फोड़ सकते हो, आप सिंपल से उसको फोड़ लो। अब आपको लग रहा है कि अब मुझसे कोई नहीं फूटेगा, फालतू में ऐसे ही बैलून वेस्ट हो जाएगा, तो सिंपल सा ऊपर क्लिक करो यहाँ एंड यहाँ से बैक आ जाओ। देख सकते हो ये जो दो पॉइंट है वो मुझे मिल चुका है एंड बाकी मेरा यहाँ पे एक भी बैलून जो है वो ऐसे ही वेस्ट नहीं हुआ, ठीक है।
यही नहीं, अभी और सुनिए।
सो किस यहाँ पे जो पहला ट्रिक है वो तो आपको समझ में आ चुका होगा कि सिंपल सा आपको एक भी बैलून टोकन को जो है फालतू में वेस्ट होने नहीं देना है, सिंपल सा आपको हर एक को अच्छे से यूज़ करना है, ठीक है। अब गाइस यहाँ पे देखो हम लोगों को जो है चार अलग अलग तरह के बैलून दिखने को मिल रहे हैं और गाइस यहाँ पे इन चारों का अलग अलग काम है। लाइक गाइस यहाँ पे देखो जो येलो वाला है इससे क्या है कि एक बार में आप लोग दो को फोड़ सकते हो ईजिली। अभी नॉर्मल हम लोग जो ऑरेंज वाला है, रेड वाला, उसको यूज़ करते हैं तो उससे क्या होता है कि एक बार में सिर्फ एक को ही फोड़ पाते हैं, लेकिन देख सकते हो येलो वाले से क्या है कि एक बार में आप जो है दो को फोड़ सकते हो। इसके अलावा कैसे यहाँ पे जो ग्रीन वाला है इसमें क्या है कि जब आप लोग इसको यूज़ करोगे तो देखो एक एरो वाला ऑप्शन आएगा एंड यहाँ पे जो ब्लू वाला है इसमें भी आपको एक एरो वाला ऑप्शन दिखता है। अब क्या है कि एम करके जैसे छोड़ते हो उस पर क्लिक कर दो तो इससे क्या होगा कि वो दो तीन टुकड़ों में बढ़ जाएगा एंड इससे क्या है कि एक बार में आप लोग तीन चार को फोड़ सकते हो, जो कि आप वीडियो में देख सकते हो, ठीक है, जैसे मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ। तो इससे क्या हुआ कि सिर्फ एक बैलून टोकन से आप लोग जो है चार पाँच पॉइंट ले सकते हो ईजिली, ठीक है। और किस मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे जो स्टेज वन है एंड जो स्टेज फोर है, सॉरी स्टेज टू एंड जो स्टेज फोर है वो इजी है। वैसे देखा जाए तो सब सब कुछ इजी है, बट आपको जो इजी लग रहा आप लोग उसी को ज़्यादा बार बार खेलो। मैं यहाँ पे स्टेज टू एंड स्टेज फोर जो है उसको ज़्यादा खेल रहा हूँ क्योंकि मुझे वो इजी लग रहा है, उसमें मैं एक बार में तीन चार पॉइंट ले रहा हूँ ले रहा हूँ, ठीक है। इसलिए गाइस यहाँ पे मेरा कंप्लीट हो चुका है। अब गाइस यहाँ पे देख सकते हो मेरे पास कुछ ही पॉइंट बचे हैं, तो चलो मैं इन सबको यूज़ करता हूँ एंड फिर मैं आपको आगे क्लेम करके दिखाता हूँ।
Thank you.
यहाँ पे देख सकते हो गाइस मैंने आपके सामने इस वाली इवेंट को कंप्लीट कर लिया। यहाँ पे हमारा जो है 400 पॉइंट हो चुका है एंड यहाँ पे हम लोगों को बंडल वगैरह क्लेम करने का ऑप्शन आ चुका है, ठीक है। तो गाइस ये वाला जो इवेंट है वो आपको सिर्फ दिखने में हार्ड लग रहा है, हालांकि ये उतना हार्ड नहीं है। बस आपको सिंपल सा दो तरीके जो कि मैंने आपको बताया, आप लोग इसको ध्यान में रख के खेलोगे तो ईजिली एक दिन के अंदर आप लोग कंप्लीट कर लोगे, क्योंकि यहाँ पे हमें काफ़ी सारे मिशन मिल रहे हैं एंड डेली एक मिशन से ही, एक दिन का मिशन से ही हमें काफ़ी सारे बैलून टोकन मिल जाते हैं। तो आप अच्छे से यूज़ करोगे तो आपका एक दिन के अंदर कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। I hope कि गाइस यहाँ पे आपको सब कुछ समझ में आ चुका होगा। बाकी अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। इसके अलावा अगर आपको ये जानना है कि जो अपना होली इमोट है वो हमें कैसे मिलेगा, तो लेफ्ट साइड पे आपको एक वीडियो दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके जाके देख सकते हो। तो कैसे मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। टाटा, टेक केयर।